हमारे आसपास जाने कितने लखपति कंगले और जाने कितने कंगले रातों रात लखपति बन जाते हैं। कौन जाने इन कामयाबियों और बर्बादियों के पीछे भी किसी अनदेखे छलावे का हाथ ही ना होता हो। हम अपनी कामयाबियों की राह पर अपनी बेईमानी और ईमान फरोशी के ऐसे ही घोड़े सरपट दौड़ाते जाते हैं और अपनी हर फतह को अपनी हिकमत और अपनी मनसूबाबंदी का मरहून मिन्नत मानकर जीत के नशे में हर सहरा अपने सर बांधते हुए ये बिल्कुल ही भूल जाते हैं कि कहीं ये बेईमान कामयाबियाँ कुदरत की किसी ढील का नतीजा तो नहीं, कहीं कोई छलावा हमारे इर्द गिर्द अपना जाल तो नहीं बुन रहा। एक ऐसा जाल जिसकी डोरियाँ खुद हमारी ईमान फरोशी के धागों से बुनी हुई हैं और जब भी ज़रा हमारे अंदर ईमान जागा, वो छलावा हमारे कदमों तले से ज़मीन खींचकर फिर से हमें बेदस्तों पा कर देगा। ठीक उसी तरह जैसे उसने आज पल भर में असगर साहब को आसमान से उठाकर फिर से उसी ज़मीन पर पटक दिया था, जहाँ से वो तरक्की और दौलत की ख्वाहिश लेकर उठे थे। पूरी हालत संभलने के बाद उन्होंने मुझे और सुल्तान बाबा को बताया कि जिस वक्त उन्होंने चाकू वाला हाथ बुलंद किया था, उस वक्त तक उनका सिर्फ और वाहिद इरादा वो चाकू सुल्तान बाबा के ऐन सीने में उनके दिल के अंदर गाड़ देने का ही था। लेकिन जैसे ही उनका हाथ बुलंद हुआ और सुल्तान बाबा के होठों से गैर इरादी तौर पर ला इलाहा इल्लल्लाह का करिश्माती कलमा अदा हुआ, तो पल भर में ही जाने उनके अंदर सब कुछ तलपट कैसे हो गया और उन्होंने खुद अपनी शहरग पर ही वार कर दिया। बकौल उनके अगर खंजर उठाने से पहले ही उनका इरादा धागा काट देने का होता तो वो हाथ को सर से बुलंद ही ना करते और सीधे अपनी गर्दन की जानिब ले जाकर धागा काट डालते, और इसी सूरत में शायद उनकी गर्दन भी इस कदर ना कटती जितनी इस तरह ऊपर से वार करने की सूरत में कटी। अपनी जानिब से तो वो अपना खात्मा ही कर चुके थे, लेकिन कुदरत को अभी उनकी ज़िंदगी या यूँ कह लें कि उनका इम्तिहान मज़ीद मकसूद था। लिहाजा तीन दिन ज़िंदगी और मौत की बाजी खेलने के बाद वो फिर से ज़िंदगी की जानिब पलट आए। सुल्तान बाबा ने उनकी पूरी बात सुनकर सर उठाकर खुदा का शुक्र अदा किया और धीरे से बोले, बेशक अल्लाह के कलमे में बड़ी ताकत है। काश हम सब इस कलमे की असल ताकत और असर से पूरी तरह वाकिफ़ होते तो किसी और इसमें आज़म की तलाश में यूं दरबदर ना भटकते।
जो कुछ भी है इसी कलमे में पिन्हा है। मैं असगर साहब की बेहोशी के वक्फे में तीन दिन तक सुल्तान बाबा के साथ ही बिना पलक झपकाए अस्पताल में असगर साहब के सिरहाने बैठा रहा था। उनकी तबीयत कुछ संभली तो सुल्तान बाबा ने इसरार करके मुझे हवेली की खबर लेने के लिए गांव भेजा कि Zohra और उसकी माँ सिर्फ मेरे बुलावे पर इतनी दूर आए हुए थे, लिहाजा मुझे उनकी दिलजोई के लिए ही सही पर हवेली का एक चक्कर ज़रूर लगा आना चाहिए। हालांकि जब हम असगर साहब को करीम खान साहब की मोटर में ज़िले के बड़े अस्पताल के लिए लेकर निकल रहे थे, तब मैंने बड़ी मालकिन के ज़रिए Zohra को ये पैगाम भिजवा दिया था कि परेशानी कुछ ऐसी है कि मुझे देर हो सकती है, और मुझे ये भी यकीन था कि मैं जिन आला ज़र्फ़ लोगों के दरमियान Zohra और उसकी माँ को छोड़े जा रहा था, वो अपना सब कुछ लुटा देंगे, लेकिन कभी अपने मेहमानों के शीशे दिल पर कोई भी खराश नहीं आने देंगे। लेकिन ख़ुद उनके अपने घर में उनके अपने दिल का एक टुकड़ा अभी तो मजहमल था, ज़ख्मी था, बेकल था। जाने वो उस मोम की परों वाली परी की इस आँच से हिफाजत कैसे कर पाए होंगे। वो तो इतनी नाजुक थी कि बादलों से छनी एक हल्की सी किरण भी उसका अंदर पिघला सकती थी। फिर जाने ये तीन दिन का सूरज उस पर कैसे बरसा होगा। हाँ, अलबत्ता इतना इत्मीनान मुझे ज़रूर था कि मैं Zohra नाम का जो अबर उस नाज़नीन के पहरे के लिए छोड़ कर गया था, वो ख़ुद अपने वजूद में लारेब के हिस्से की हर तपिश बर्दाश्त कर लेगा, लेकिन उसका कोमल मन कभी पिघलने नहीं देगा। इन्हीं सोचों में गुम जब मैं ज़िले से सुबह की ट्रेन लेकर दो घंटे की मुसाफत तय करके जबलपुर स्टेशन पर उतरा और हवेली पहुंचा तो सारे घर पर एक अजीब सी खामोशी तारी थी। बैरूनी देवड़ी में करमदीन ने मुझे आते देखा तो अंदर इत्तला करने के लिए दौड़ गया और कुछ ही पल में उल्टे कदमों लौटा कि मुझे अंदर बुलाया गया है। हालांकि मैं दर्जनों बार ये देवड़ी पार करके हवेली के अंदर जा चुका था, लेकिन आज भी मेरे कदमों में वही झिझक और वही हिचकिचाहट थी जो पहली बार ये दहलीज पार करते हुए मौजूद थी। अंदर जनाने वाले हिस्से के बरामदे को बड़ी बड़ी चिकों से ढांक दिया गया था। शायद ये एहतमाम सख्त गर्मियों के मौसम के लिए किया गया हो ताकि दोपहर की तपती धूप की तपिश को रोका जा सके।
लेकिन इस सरमे की नर्म धूप वाली सहपहर में भी इन लकड़ी की खुली तिनकों वाली चिकों का यूँ ढलकता रहना ज़रूर किसी ख़ास वजह से ही हो सकता है। फिर अचानक मुझे ख़याल आया कि ज़रूर ये एहतमाम Zohra और उसकी माँ की वजह से किया गया होगा, क्योंकि बहरहाल वो दोनों हवेली के आबाई नौकरों के सामने भी यूँ आज़ादाना फिरने में कुछ झिझक ज़रूर महसूस करती होंगी। बाहर से छनकर आने वाली धूप चिक के तिनकों के दरमियान में से कुछ ऐसे जाविये से बरामदे के चमकीले संगे मरमर के फर्श पर पड़ रही थी कि नीचे फर्श पर भी धूप की तिनकों की एक चिक सी बिछ गई थी। एक अजीब सा मटियाला उजाला फैला हुआ था उस तवील बरामदे में। लिहाजा मेरी आंखों को कुछ पल लगे इस मलगलजे रोशनी में नज़रें मिलाने में। बरामदे के आखिर में मोतिये की लंबी लंबी बेलों के सामने कोई पीठ किए खड़ा था। आहट सुनकर वो वजूद पलटा। मेरी आंखें तब तक उस मध्यम रोशनी से मानूस हो चुकी थीं। वो लारेब थी, सफ़ेद कुर्ते पजामे में मलबूस और सर पर धानी रंग की ओढ़नी लिए हुए। वो नूर का एक ऐसा हाला लग रही थी जिसके अंदर ज़रा सी हल्दी की आमजिश कर दी गई हो। शायद इस शदीद बुखार और बीमारी का असर था जो उसके मली चेहरे पर पिछले चंद दिनों के दौरान अपना रंग छोड़ गया था। मुझे देखकर उस सितारा आंखों में एक चमक सी लहराई। मैंने सलाम के बाद उससे बाकी घर वालों के बारे में पूछने से पहले उसकी तबीयत का पूछा। वो धीरे से मुस्काई। आपने तभी भी ऐसा भेजा था कि बीमारी को ना कहते ही बनी। इतने अच्छे लोग बेक वक्त अपने आसपास कैसे जमा किए रखते हैं आप? मैं तो हर बार खो देती हूँ। मैंने चौंक कर उसकी जानिब देखा। जाने ये बात उसने किस रूह में कही थी या वाकई वो कुछ और कहना चाहती थी। लेकिन ये लड़कियां अपने चेहरे के तासुरात छुपाना भी खूब जानती हैं। हथेली पर नाम लिख लिख कर पलकों से मिटाती रहती हैं, लेकिन आंख के पर्दे तक वो तहरीर आने नहीं देती। मैंने बाकी घर वालों के बारे में पूछा तो लारेब ने बताया कि साथ वाले गांव में किसी मंगनी की तकरीब में बड़ी मालकिन को बतौर लड़की की सरपरस्त दावत थी, लिहाजा वो जाते हुए अपने साथ Zohra और उसकी माँ को भी तब्दीली की गर्ज से ले गई थीं। कुछ देर के लिए मैं और लारेब बिल्कुल ही खामोश खड़े रहे, जैसे हमारे पास करने को कोई बात ही ना रही हो या हम दोनों ही जैसे उस मुकाम पर पहुंच चुके हों जहां खामोशी खुद हर बात कह देती है और ज़बान, लफ्ज़ और बातें सब बेमायने हो जाते हैं।
मैंने वापसी का इरादा ज़ाहिर किया तो वो कुछ मुस्तरब सी हो गई। मुझे आपसे माजरत करना थी। मैं चौंक कर पलटा। माजरत? लेकिन किस बात की? उसने अपनी पलकों की झालर गिरा ली। मैं अनजाने में आपको अपने ज़ख्मों में उलझा बैठी। आप तो खुद शायद घायल हैं। आपके तो अपने ज़ख्मों से अभी खून रिसना बंद नहीं हुआ। आपकी अम्मी ने आपकी और Zohra की कहानी इतनी तफसील से नहीं सुनाई थी। अगर मेरी Zohra से मुलाकात ना होती तो शायद आपके दागों पर पड़ा ये पर्दा मेरे सामने कभी ना उठ पाता। आप तो हर हद से गुज़र कर यहाँ तक पहुँचे हैं। मैंने आज तक मोहब्बत को जितने और लोगों को मोहब्बत में हारते हुए ही देखा है, लेकिन आपने मोहब्बत को जीत कर दिखा दिया। ज़माने की हर रस्म, मोहब्बत की हर शर्त, मजबूरी का हर दावा आपके सामने फ़कत रेत की एक दीवार ही साबित हुआ। आपने दुनिया को बता दिया कि जो इश्क में जी नहीं सकते वो पहले ही से मरे होते हैं। वो बोलते बोलते अचानक चुप हो गई, जैसे उसके पास कहने के लिए इतनी ज़्यादा बातें हों कि वो जहन में उनकी तरतीब जोड़ते जोड़ते अपने लफ्ज़ ही बुला बैठी हो। लारेब ने अपनी दोखनी जैसे चलती सांस पर काबू पाने की कोशिश की। जाने जज्बों की भूल भुलैया हम कमज़ोर इंसानों के साथ ऐसे घिनौने खेल क्यों खेलती है कि हम कुछ कहते हैं तो रुसवा होते हैं और ख़ामोश रहते हैं तो लफ्ज़ों के ये डंग हमें अंदर ही अंदर डसते रहते हैं और आखिरकार चुप का ये नासूर हमारी जान लेकर ही रहता है। कुछ ऐसी ही सूरत हाल से इस वक्त वो कांच का पैकर भी दो चार थी। मैंने खंकार कर उसे हौसला देने की कोशिश की। अपनी अपनी तकदीर की बात है, मेरी हमेशा यही दुआ रहेगी कि कुदरत आपकी राह में कांटों की बिछी हर राह को गुलों से भर दे। उसने अपनी पलकें उठाईं। फूलों की ख्वाहिश तो मैंने भी कभी नहीं की, और फिर इन राहों के चुनाव का इंतखाब खुद हमारे बस में होता ही कब है कि हम कलियों या कांटों के फ़र्क को ध्यान में रखते हुए किसी रास्ते को चुनकर अपना पहला कदम वहाँ रखें। हमें तो पता ही तब चलता है जब हमारे पाँव छिल चुके होते हैं। मैंने चौंक कर उसे देखा, वो भी पाँव के छालों की दुहाई दे रही थी। मैं अब उस गुले इंदाम को ये कैसे समझाता कि ये तो वो राह है जहाँ पैर के छाले गिनने की मोहलत भी नहीं मिलती। मेरे मुकद्दर में तो खार अज़ल से लिख दिए गए थे, मगर वो अपनी गुलाबों जैसी कोमल जिल्द लिए इस खारजार की तरफ क्यों बढ़ी चली आ रही थी।
उसके जिगर नातमा के लिए तो यहाँ का सिर्फ एक जहरीला कांटा ही काफ़ी था। मैं सर झुकाए जाने ऐसी कितनी सोचों से लड़ता रहा, पर शायद वो भी सोच पढ़ने का हुनर जानती थी, जिसका सबूत उसके अगले जुमले ने दे दिया। लेकिन आप अपने दिल पर कोई बोझ ना रखिएगा। मैंने आप ही से सीखा है कि ये वो बाजी है जो हार कर ही जीती जा सकती है। ये वो मिलन है जो जुदाई के बिना मुकम्मल नहीं। ये वो रिश्ता है जो खोकर ही पाया जा सकता है। ये वो बस्ती है जो उजड़ कर ही बसती है। ये वो जीवन है जो ख़ुद को मार कर ही जिया जाता है। और ये वो सर्द सुकून है जिसकी ठंडक अंगारों पर चलकर ही हासिल की जा सकती है। तो मैंने भी इन चंद दिनों में उस उस अजायब खाने को बरतने का कुछ ना कुछ ढंग सीख लिया है, जिसे लोग मोहब्बत कहते हैं। मैं ये दावा तो नहीं कर सकती कि मैंने हर दर्द पर उबूर हासिल कर लिया है, लेकिन इतना वादा आपसे ज़रूर करती हूँ कि मेरे अंदर इस जज्बे से जो भी तब्दीली आएगी वो इस एजाज़ की हुर्मत की तहकीर का बायस कभी नहीं बनेगी। मैं हमेशा सर उठाकर जीऊँगी ताकि मेरी वजह से कभी मोहब्बत का सर झुकने ना पाए। लेकिन आप अपने दिल पर कोई बोझ ना रखिएगा। मैंने आप ही से सीखा है कि ये वो बाजी है जो हार कर ही जीती जा सकती है। ये वो मिलन है जो जुदाई के बिना मुकम्मल नहीं। ये वो रिश्ता है जो खोकर ही पाया जा सकता है। ये वो बस्ती है जो उजड़ कर ही बसती है। ये वो जीवन है जो ख़ुद को मार कर ही जिया जाता है। और ये वो सर्द सुकून है जिसकी ठंडक अंगारों पर चलकर ही हासिल की जा सकती है। तो मैंने भी इन चंद दिनों में उस अजायब खाने को बरतने का कुछ ना कुछ ढंग सीख लिया है, जिसे लोग मोहब्बत कहते हैं। मैं ये दावा तो नहीं कर सकती कि मैंने हर दर्द पर उबूर हासिल कर लिया है, लेकिन इतना वादा आपसे ज़रूर करती हूँ कि मेरे अंदर इस जज्बे से जो भी तब्दीली आएगी वो इस एजाज़ की हुर्मत की तखीर का बायस कभी नहीं बनेगी। मैं हमेशा सर उठाकर जीऊँगी ताकि मेरी वजह से कभी मोहब्बत का सर झुकने ना पाए। बस मुझे हर कदम पर आपकी दुआओं की ज़रूरत रहेगी कि मैं अभी बहुत कमज़ोर हूँ और मेरे ज़र्फ़ का प्याला भी अभी इतना गहरा नहीं है। अभी तो मुझे ठीक तरह से टूटना भी नहीं आता, जबकि मुझसे ख़ुद ही अपने रेज़े समेटने की उम्मीद भी बांधी जा चुकी है। दुआ करें कि मैं साबित कदम रह सकूं।
वो चुप हुई तो मुझे यूँ लगा जैसे मेरे सारे लफ्ज़ भी उसी के पास रह गए हैं। गोया कुदरत ने एक बार फिर कोहे कुन के हाथ एक छोटा सा तीशा थमा कर उसे ज़िंदगी के पथरीले पहाड़ से दूध की नहर निकालने की ज़िम्मेदारी सौंप दी थी। मैं उस नाजुक सी लड़की के अल्फाज और उनसे पैदाशुदा मद्दो जज़र पर गौर करता रहा। ये मोहब्बत भी कितनी बड़ी उस्ताद होती है। न जाने चंद दिनों में ही ये हम मासूम इंसानों को इतने सबक कैसे दे जाती है। हम खुद ब खुद इतनी मुश्किल बोली कैसे बोलने लग जाते हैं। कल तक हर बात हँसी मजाक में उड़ा देने वाली और हर पल ज़िंदगी का रस निचोड़ने वाली लारेब को भी तो ये बोली उसी इश्क नामी अतलीक की ही सिखाई हुई थी। सच के मोहब्बत सदियों का सफ़र लम्हों में तय कराने की ताकत रखती है। ये एक पल में जवां, राना और हसीन दिलों की रगों से, ज़िंदगी और नसों से खून निचोड़ कर उन्हें ज़ईफ़ तर कर देती है। मेरे मुंह से बस इतना ही निकल सका कि मेरी दुआएं सदा आपके साथ हैं। फिर मुझसे वहाँ रुका नहीं गया। बाहर जाते वक्त करमदीन से भी ये पता चला कि बड़ी मालकिन लोग तो अब रात देर से ही लौटेंगे। मैं दरगाह पहुँचा तो हमारी चार रोज़ा गैर हाज़िरी के दौरान दरगाह का जहन ख़ज़ा रसीदा पत्ते और जर्द पत्तों की चादर से ढक चुका था। अंगूर की खुशबेलें उदास होकर मेरी राह देखते देखते मुंडेर तक बढ़ आई थीं और चश्मे के यख और ताज़ा पानी का झरना यूं ही बहते बहते अपनी झनकार से तसल्लियाँ दे रहा था। मैं कुछ देर के लिए उस खामोशी और सकूत से मबहूत सा हो गया। क्या जन्नत का सुकून इस माहौल से कुछ सवा होगा? शाम ढले। एक और खुशगवार हैरत सुल्तान बाबा और असगर साहब के रूप में दरगाह की वीरानी कम करने का सबब बन गई। सुल्तान बाबा ने बताया कि डॉक्टर ने असगर साहब के बेहद इसरार पर कि वो दवाएं और आराम का सिलसिला दरगाह पर भी जारी रख सकते हैं, उन्हें जाने की इजाज़त दे दी है, लेकिन सिर्फ इस शर्त और वादे पर कि वो अगला एक हफ़्ता मुसलसल आराम करेंगे और ज़ख़म भर जाने के बाद ही रोज़मर्रा के कामों में हिस्सा ले सकेंगे। असगर साहब की नीयत यही थी कि अब वो बाकी मांदा ज़िंदगी यहीं इसी दरगाह में लोगों की खिदमत करते हुए काट दें, लेकिन सुल्तान बाबा ने उन्हें फिर से अपने घर लौट जाने की तलकीन कर रखी थी। वो असगर साहब को पहले ही छः कलमे और ईमान मुफस्सल और ईमान मुअज्जल पढ़वा कर उनके ईमान की तजदीद करवा चुके थे।
सुल्तान बाबा के बकौल असगर साहब का असल इम्तिहान और कुफ़ारा जबलपुर से निकलने के बाद ही शुरू होगा। उन्होंने असगर साहब को ये भी बताया कि शुरू के चंद महीने उन पर बेहद सख्त गुज़ीर होंगे, क्योंकि मनफी कुव्वतें अब उन्हें चैन से जीने नहीं देंगी, लेकिन उन्हें हर हाल में साबित कदम रहकर सख्ती और हर मुश्किल का सामना करना होगा। इसी में उनकी निजात है और वो अब आखिरी सांस तक मज़हब का दामन सख्ती से थामे रहें। असगर साहब ने उन्हें यकीन दिलाया कि अब ऐसा ही होगा। अगली सुबह चमकीली और खुशगवार थी। हफ्ते भर की झड़ी के बाद सूरज निकला तो जैसे हर चीज़ पर लगे गहन को फिर से चमका गया। रोशन और चमकीली सुबहें भी तो ज़िंदगी बढ़ाने का सबब होती हैं। मैं भी इस सुबह की चमकीली किरणों को अंगूर की बेलों के छत से छनकर आते और नीचे बहते नाले के पानी से आँख मचोली खेलते हुए देख रहा था कि नीचे घाटी में बशीरे के तांगे का भोंपू बजा। असगर साहब और सुल्तान बाबा भी अंदर कमरे में ही थे। फिर चंद लम्हों बाद ही वो नसीम सहर की तरह बहती और जैसे पानियों पर चलती हुई दरगाह के अहाते में दाखिल हुई। Zohra आज अकेली ही आई थी। ज़रूर उसे लारेब ने मेरी दरगाह पर वापसी की इत्तला दे दी होगी। वो मुझे देखकर हल्के से मुस्कुराई। आपके घायल के ज़ख़म भरने तलक मैं खुद ही निढाल होकर ना गिर पड़ूं। बहुत बड़े इम्तिहान में डाल गए थे आप मुझे। मैं भी मुस्कुरा दिया। वार कारी था तो मसीहा भी उतना ही आला ज़र्फ़ चाहिए था जितनी ज़ख़म की गहराई थी कि इस बीमारी का मरहम भी तो सिर्फ ज़र्फ़ का पैमाना ही होता है और आपने खूब मसीहाई की है, जिसका अंदाज़ा मुझे कल ही उससे मुलाकात में हो गया था। Zohra ने गौर से मेरी जानिब देखा। मैंने तो कुछ भी नहीं किया, सिर्फ उसे इतना ही बताया था कि हम तो ख़ुद अभी तक एक दूसरे की खोज में ही थे। और यही सच भी है Sahir, मैंने आपको रेज़ा रेज़ा चुनकर और पल पल में पाया है और अभी तो मैं सिर्फ आपके वजूद की परछाई तक ही पहुँची हूँ और अभी तक हर नया दिन मुझे आपकी रूह के एक नए रुख, एक नए ज़ाविये से मुतारिफ़ करवा रहा है। हर रोज़ मेरी रूह एक नए Sahir से मिलती है। इतना अरसा दूर रहने के बावजूद भी ये मुलाकात हर लम्हा हर पल जारी रहती है। मैंने तो लारेब से सिर्फ इतना ही कहा कि अगर वो भी मेरी इस खोज में मेरे साथ शामिल होना चाहे तो इसे अपनी खुशनसीबी समझूंगी कि ये तलाश ही कुछ ऐसी है कि शायद तन्हा मेरा इस पर ना तो हक है और ना ही इख्तियार।
मैंने चौंक कर उसकी जानिब देखा। मैं जानता था कि ये कि सिर्फ Zohra ही आला ज़र्फ़ी का ये जुआ खेलने की जुर्रत कर सकती है। मैंने Zohra से पूछा, तो फिर लारेब ने क्या जवाब दिया? वही जो एक बादशाह दूसरे बादशाह को दे सकता है। उसने कहा कि वो जज्बों पर इख्तियार की माहिर तो नहीं, लेकिन वो इस खोज पर सिर्फ़ और सिर्फ मेरा हक और इख्तियार मानती है। उसे इस बात पर भी बेहद शर्मिंदगी थी कि उसके मुँह ज़ोर जज्बे की बेपनाह ताकत ने उसकी ज़ाहिरी हालत पर इस कदर असर डाला कि आप तक उसकी ख़बर पहुंच गई और आपको परेशानी में मुझे यहाँ बुलवाना पड़ा। लेकिन बकौल लारेब के ये उसकी दरपर्दा शदीद ख्वाहिश की तकमील भी थी कि मेरी और उसकी कभी मुलाकात हो सके। मैं चुपचाप और दम साधे उस शहज़ादी की कहानी सुनता रहा। हाँ, Zohra एक शहज़ादी ही तो थी जिसका राज पाट मेरे दिल की सल्तनत पर चलता था। ये दिल भी तो एक बादशाह की तरह ही अपनी सल्तनत का कब्ज़ा किसी और को ही देता है, खुद ही अपना स्वयंवर रचाता है और फिर जिस किसी के गले में ये अपने प्यार की माला डाल देता है उसके साथ जन्मों के बंधन बांध लेता है। मेरी माला भी उसी दिन Zohra के गले में डाल दी गई थी जिस दिन मैंने पहली बार उसे दरगाह पर देखा था। लेकिन उस पहले दिन वाली Zohra और आज मेरे सामने खड़ी इस राजकुमारी के दिल में इतना फ़र्क था। तब वो सरापा संग थी और आज मोम की एक गुड़िया। आज पहली बार उसने यूं खुलकर खुद अपनी रूह पर मेरी सुपुर्दगी कबूल की थी। कितना लंबा सफ़र तय करके मैं यहाँ तक पहुँचा था। कितनी बार मेरी रूह निकलते निकलते रह गई। कितनी बार मेरे कदमों ने लहू लुहान होकर रास्ते में ही सिपर डालने की दुहाई दे डाली। कितने ही खार मेरे कोमल रूह में यूं चुभे कि फिर अंदर ही टूट कर उम्र भर का नासूर बन गए। कितनी बार इस शदीद तपते सहरा में मैं यूं जाए बिलप कर होठों के बल गिरा कि सूरज की तपिश और चुभन से मेरी जान मेरी जलती आंखों के रास्ते बहते बहते खुश्क होकर बेजान हो गई। लेकिन मैं चलता ही रहा, एक सैराब को अपना निशान मंजिल बनाए और आखिरकार आज मैंने ये सहरा पार कर ही लिया था। मेरे सामने अब एक वसी समंदर था और मेरी जान मेरे कटे फिटे बोसीदा जिस्म के साथ मेरे ज़ख्मी घायल होंठों पर आन टिकी थी।
लेकिन क्या अपनी जान इस जां आफरी के सुपुर्द करने के लिए इससे बेहतर कोई घड़ी हो सकती थी? मैंने आखिरकार मोहब्बत का वो किला फ़तह कर ही लिया था, जिसकी फसील तक पहुँचने की आरज़ू में ही लाखों दम तोड़ देते हैं और सदियों की रियाजत के बाद कोई एक आध भूला भटका अगर इस किले के आसपास भी पहुँच जाए तो इश्क का वो अफरियत, वो दियो जो इस किले की हिफाजत पर मामूर है, जिसकी हज़ार आँखें और हज़ारों हाथ पाँव हैं, वो पल भर में ही उस ज़ख्मों से चूर आशिक को आगे बढ़कर एक ही डंग में दो हिस्सों में तकसीम करके उसकी रूह कब्ज़ कर लेता है। लेकिन Sahir ने आज Abdullah के रूप में उस मोहब्बत के किले पर अपना झंडा लहरा ही दिया था और इस किले में कैदी परी आज मेरे सामने ख़ुद को सुपुर्द करने के लिए नज़रें झुकाए खड़ी थी। उस शहज़ादी के लबों पर एक धीमी सी मुस्कान थी और उसकी सितारा पलकें लरज़ रही थीं। मेरी आंखों में बेख्तियार आंसू आ गए। एक सिपह सालार ख़ुद अपनी फ़तेह पर आज रो पड़ा था। ये आंसू हज़ारों ज़ख्मों से चूर उसके बदन से उठती दर्द की टीसों की वजह से नहीं निकले थे, ना ही उसे इन अनगिनत काट के दागों और कटी फटी जिल्द का कोई गम था जो अब ताउम्र इस मार्के में मिले तमग़ों की सूरत में उसके चेहरे और जिस्म की निशानी बने रहेंगे। ये आंसू तो कुछ और ही कहानी बयान कर रहे थे कि हम बहुत ज़्यादा हंसते हंसते भी तो रो पड़ते हैं। Zohra ने मुझे खामोश पाकर अपनी नज़रें उठाईं। Zohra ने मुझे खामोश पाकर अपनी नज़रें उठाईं और मेरी आंखों में आंसू देखते ही वो तड़प कर आगे बढ़ी। ये क्या, आप रो रहे हैं Sahir? अब तो मंजिल सामने है, बहुत करीब। खुदा के लिए खुद को यूं आज़रदा ना करें। मेरी रूह का आखिरी रेशा तक आपका मकरूज़ है। कभी मैंने आपको रूह का कब्ज़ा मिलने तक के इंतज़ार का कहा था। आज मैं आपसे कहती हूँ कि मेरी रूह खुद आपकी मुंतज़िर है, आकर अपनी मुल्कियत का कब्ज़ा ले लें। जब आपका जी चाहे मेरी रूह पलकें बिछाए आपको आपका इंतज़ार करती मिलेंगी। अब मैं उसे क्या बताता कि ये आंसू खुद मेरी मंजिल को सामने देखकर उसके इस्तकबाल के लिए ही तो बह निकले थे। इतने में सुल्तान बाबा भी अंदर से निकल आए। उन्होंने Zohra के सर पर हाथ रखकर उसे बहुत सी दुआएं दीं। फिर मुस्कुराते हुए Zohra को देखकर कहने लगे, तुम्हारा ये कैदी अब जल्द तुम्हारे हवाले कर दिया जाएगा कि इसका जुनून तो दिन ब दिन बढ़ता ही जाता है, लेकिन ध्यान से बेड़ियाँ डालना, इसके अंदर की खोज किसी करवट चैन नहीं पाती। Zohra जो मुस्कुराते हुए सर झुकाए सुल्तान बाबा की बात सुन रही थी, उसके चेहरे पर हया के कई गुलाबी साए पल भर में ही गुजर गए। फिर वो ज़्यादा देर वहाँ रुक नहीं पाई और हमसे रुखसत होकर पलटकर चल दी। दरगाह की मुंडेर के पास रुककर उसने पीछे मुड़कर मुझ पर एक नज़र डाली। क्या कुछ नहीं था, सिर्फ उस एक नज़र में जाने कितनी सदियों का ठहराव, जाने कितने जन्म की एक तमानियत। Zohra के जाने के बाद वक्त का कुछ पता ही नहीं चला। ऐसा मेरे साथ हमेशा हुआ था। वो जब जब मेरे सामने आई थी, मेरे लिए जैसे वक्त थम सा गया था, और जैसे ही वो मंजर से ओझल हुई, वक्त जैसे फिर अपनी रफ्तार चल पड़ता था। तीसरे दिन सुल्तान बाबा ने जबलपुर से कूच का ऐलान कर दिया, क्योंकि यहाँ हमारा काम ख़त्म हो चुका था। कल शाम को, जो इस साल की आखिरी शाम भी थी, हमें जबलपुर से रुखसत हो जाना था। लेकिन कहाँ? हमेशा की तरह ना मैंने सुल्तान बाबा से कुछ पूछा, ना उन्होंने कोई वजाहत की। अलबत्ता ये एहसास मुझे ज़रूर हो चला था कि शायद इस मर्तबा ये मेरा और सुल्तान बाबा का आखिरी मुश्तरका सफ़र होगा। उधर हमारी रवानगी का सुनकर Zohra की अम्मी ने भी रुख्ते सफ़र बांधने का इरादा कर लिया, क्योंकि उन्हें भी हफ्ते भर से जायद हो चुका था और वहाँ शहर में Zohra के अब्बा की तबीयत भी ठीक नहीं थी। आखिरकार हमारी रवानगी का दिन भी आन पहुँचा। जाती ख़िज़ां की शामें वैसे भी उदास होती हैं, लेकिन दिसंबर की वो आखिरी शाम उदासी के साथ साथ एक अजीब सा दर्द और कसक भी अपने अंदर पिन्हा लेकर उतरी थी। हमें पहले दरगाह से खान साहब की हवेली और फिर वहाँ से रेलवे स्टेशन जाना था, क्योंकि तय ये हुआ था कि Zohra की गाड़ी भी खान साहब की गाड़ी समेत हमें स्टेशन छोड़ने जाएगी, क्योंकि वहाँ तक जबलपुर से निकलने का रास्ता साझा था। दरगाह से निकलने से पहले मैं असगर साहब को विदा कहने लगा तो वो मुझे गले लगाकर भर्रा से गए और फिर अचानक ही फूट फूट कर रो पड़े। उन्हें थपकते थपकते खुद मेरी आंखें भी नम हो गईं। सुल्तान बाबा ने हम दोनों को दिलासा दिया और असगर साहब से बोले, ये आंसू बहते रहने चाहिए, मन हल्का और ज़रख़ेज़ रहता है।
ये खुश्क हो जाएं तो दिल की ज़मीन भी बंजर हो जाती है। ये आंसू ही हमारी आँख का वज़ू होते हैं, सो आँखों को पाक करते रहना होगा, कुफ़ारा अदा होते रहना चाहिए। असगर साहब ने आखिरी बार मुझे गले लगाया। Abdullah मियाँ, मैं तुम्हें अपना दोस्त कहूँ, बेटा कहूँ, मोहसिन कहूँ या रहबर, एक साथ कितने रिश्तों का ख़जाना दिए जा रहे हो तुम मुझे। कैसे लौटा पाऊँगा मैं ये सब? मैंने उनके कांधे पर हाथ रखा। अपना भी कहते हैं और वापस लौटाने की बात भी करते हैं। अपनों में सौदेबाजी नहीं होती। आप जब अपनी मंजिल पर पहुंच जाएं तो मुझे इत्तला ज़रूर कीजिएगा और अपना ख़याल रखिएगा। नसीब में हुआ तो मैं बहुत जल्द आपसे आकर मिलूँगा। हम नीचे गांव में पहुंचे तो हवेली के सभी मुलाजमीन उदास से गेट के बाहर ही सफ़र की तैयारियों में मसरूफ़ नज़र आए। बशीर करमदीन और जमाले ने ख़ास तौर पर मुझे गले लगा लिया और सुल्तान बाबा से दुआ ली। वहाँ हवेली के अंदर बैरूनी देवड़ी के पास बड़ी मालकिन और लारेब अफसुर्दा सी Zohra की गाड़ी के पास खड़ी थीं। लारेब तो Zohra को गले लगाकर विदा करते वक्त अपनी आंखें छलका ही बैठी। Zohra की अम्मी ने बड़ी मुश्किल से बड़ी मालकिन और लारेब को बाहर तक आने से रोके रखा कि ख्वामखा सबका मन अलविदाई समय मज़ीद उदास और बोझल होगा। अलबत्ता ये वादा वो बड़ी मालकिन से लेना नहीं भूली कि वो जल्द ही लारेब को लेकर शहर उनके यहाँ चंद दिन ठहरने आएंगी। आखिरकार हवेली से विदा होने का वो जां गुसील लम्हा भी आ ही गया। सुल्तान बाबा ने फर्दन फर्दन सभी को दुआ दी। Zohra और उसकी अम्मी नम पलकों के साथ खान साहब के ख़ानदान से मिलकर अपनी गाड़ी में जा बैठी। मैंने बशीरे को गले लगाते हुए धीरे से उसके कान में कहा, Abdullah की आमद की खबर मुझे ज़रूर देना। बशीरे ने हथेली की पुश्त से अपनी आंखें पोंछ डाली। करमदीन और जमाले वगैरह से मिलता हुआ मैं बड़ी मालकिन तक पहुंचा तो उन्होंने मेरे सर पर हाथ रखा। उनकी आवाज़ लरज़ रही थी। हमें भूल तो नहीं जाओगे? मैंने उनका अपने सर पर रखा हाथ अपनी आंखों से लगा लिया। मैं अपनी आंखें यहीं आपके पास छोड़े जा रहा हूँ। जब दिल चाहे इनमें झांक कर मुझे बुला लीजिएगा। मैं मज़ीद उनकी लरज़ती पलकों से नज़र नहीं मिला पाया और सबसे आखिर में गुमसुम सी खड़ी लारेब की तरफ बढ़ गया। मुझे रुखसत नहीं करेंगी? वो जैसे पल भर में ही किसी और दुनिया से वापस आ गई। पहले मैं आपके होने का कामिल यकीन तो ख़ुद को हो जाने दूँ। रुखसत तो बहुत बाद का मरहला है। आपके लफ्ज़ों का मरहम सदा मेरे साथ रहेगा। अल्लाह आपका निगहबान हो।
मैं पलटकर खान साहब की गाड़ी की तरफ चल दिया, जहां सुल्तान बाबा पहले से मेरा इंतज़ार कर रहे थे। गाड़ियां हवेली से बाहर निकलीं तो मैंने बड़ी मालकिन और लारेब की जानिब हाथ हिलाते हुए जबलपुर को एक अजीब सी उदासी में घिरते हुए महसूस किया। हम स्टेशन पहुंचे तो गाड़ी पहले ही लग चुकी थी। खान साहब ने लपकते झपकते नौकरों की मदद से हमारा बराए नाम सामान बोगी में मुंतकिल करवा दिया। Zohra और उसकी अम्मी भी हमें विदा करने के लिए प्लेटफॉर्म पर आ गईं। यहाँ से एक बार फिर मेरे और Zohra के रास्ते आर्जी तौर पर जुदा हो रहे थे। फिर वही अलविदा, फिर वही कसक और तड़प। मुझे हर बार ये अलविदा उस जंगज़दा गिलोटीन की तरह लगता था जिसके नीचे कटने के लिए सजाए गए आशिक का सर कट तो जाए पर धड़ से पूरी तरह अलहदा ना होने पाए, और उस बेकस और मजबूर आशिक की जान तड़प तड़प कर और निकलते निकलते यूं निकले कि उसकी पीठ पीछे बंधे हाथों और पैरों की सख्त मशकें जान कनी के आलम में उसके जिस्म के रेशों में घुसती जाएं, लेकिन हाथों की बंदिश की वजह से वो ठीक तरह से तड़प भी ना सके और बंधे पैर उसे ठीक तरह से एड़ियां रगड़ने का मौका भी ना दें। कुछ ऐसा ही हाल उस वक्त मेरा भी था। खान साहब ने रुखसत करने से पहले ज़ोर से भींच कर मुझे गले लगाया और दोबारा जबलपुर आने का वादा लिया। Zohra की अम्मी ने मेरे सर पर हाथ रखकर मुझे दुआ दी, हम सब तुम्हारे मुंतज़िर रहेंगे, इस बार देर ना करना बेटा। आखिर में वो परीज़ाद एक बड़ी सी काली चादर में अपने गुलाब रुख चेहरे और झुकी पलकों के साथ मेरे विदा के इंतज़ार में खड़ी थी। उसकी झुकी नज़र उठी, मैं आपका इंतज़ार करूँगी। मैंने ख़ुद को मुज्तमा किया, मैं आपको आपके हर इंतज़ार की हद से पहले आकर मिलूँगा, अब मुझे विदा करें। उसने फिर अपनी नज़र झुका ली। सब मध्यम पड़ गया। कुछ अलविदा रुखसत करने के लिए नहीं, अगली मुलाकात की पेशगी खुशामदीद कहने के लिए होते हैं। सो मैं सिर्फ इतना ही कहूँगी कि खुशामदीद। मेरे मुंह से भी बेइख्तियार निकला खुशामदीद। ट्रेन की आखिरी सीटी भी बज चुकी थी। सुल्तान बाबा ने Zohra के सर पर हाथ रखा और हम दोनों गाड़ी में सवार हो गए। ट्रेन ने एक हिचकोला लिया और धीरे धीरे प्लेटफॉर्म से निकलने लगी। प्लेटफॉर्म पर खड़े सभी लोगों ने हाथ हिलाकर अलविदा कहा, लेकिन Zohra का हाथ यूं ही हवा में जैसे मुअल्लिक ही रह गया। ट्रेन के सामने से हटते ही दूर पहाड़ों के पीछे गुरूब होते सूरज की एक आखिरी किरण तेज़ी से Zohra की जानिब लपकी और मैंने बहुत दूर से भी उसकी आंख में नमी की चमक लहराते देखी।
शायद ये जबलपुर के सूरज का मुझ और Zohra को आखिरी सलाम था। प्लेटफॉर्म से धूप और स्टेशन से गाड़ी दूर होती जा रही थी। सूरज मेरे दिल से बोला, सुनो दिसंबर, उसे पुकारो, उसे बुला दो, उसे मिला दो। अब इससे पहले के साल गुजरे, अब इससे पहले के सांस निकले, वही लकीरें, वही सितारे मेरी हथेली में कैद कर दो। ये आखिरी शब के आखिरी पल, कोई बड़ा इख्तिताम कर दो, ये ज़िंदगी भी तमाम कर दो। सुनो दिसंबर, उसे पुकारो, उसे मिला दो।